Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे IIT Jammu and IIT Bhilai की। सो, इनकी जो लिस्ट है वो सारे ही सब्जेक्ट्स की आ चुकी हैं। तो इस वीडियो में बस यही इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको मैं प्रोवाइड करूँगी। बाकी आई आई टीज़ के लिए yes I know you all are requesting, तो एक दो दिनों में hopefully I will try to make a video on those I I Ts as well, ठीक है। So as you can see ये है IIT JAMMU का PhD प्रोग्राम वाला डेडिकेटेड पेज या पोर्टल, आप इस पर विजिट कर सकते हैं, राइट। स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पहले सबसे प्रोग्राम्स के नाम जिस या सब्जेक्ट्स डिसिप्लिन्स के नाम जिनमें एडमिशन्स इनवाइट किए गए थे। सो ये सारे डिपार्टमेंट्स थे, ठीक है। और यहाँ एडमिशन के सेक्शन में आप देखेंगे shortlisted and not shortlisted candidates, right. So इसमें सारे ही सब्जेक्ट्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, एक नहीं है वो है केमिकल इंजीनियरिंग, ठीक है। तो केमिकल इंजीनियरिंग अभी इसमें मेंशन नहीं है। सो, बाकी सारे डिपार्टमेंट्स का आ चुका है। So wait, yes, so chemistry, then civil engineering, then C S C है, राइट। उसके बाद प्रोसेस भी दिया है सी एस सी का, then electrical, H S S, materials engineering, mathematics, mechanical engineering and physics, right. तो ये आपके सारे सब्जेक्ट्स हैं, आप इस पर क्लिक करके लिस्ट वगैरह ओपन कर सकते हैं एंड बाकी जो भी डिटेल्स हैं आपको मेल के थ्रू सेंड की गई हैं, ठीक है। तो उससे रिलेटेड भी कुछ इश्यूज़ थे, बट एनीवेज लिस्ट जो है वो आ चुकी है, अभी केमिकल की नहीं आई है। और अगर किसी केमिकल इंजीनियरिंग के एक डिपार्टमेंट के कैंडिडेट को मेल रिसीव हुआ हो तो प्लीज़ आप इन्फॉर्म कर सकते हैं या कर दीजिएगा इन द कमेंट सेक्शन. तो चलिए अब हम देखते हैं IIT Bhilai. सो उससे पहले आईआईटी भुवनेश्वर के लिए बस इतना ही है कि फर्स्ट वीक ऑफ जून उनकी वेबसाइट पे लिखा हुआ है कि they will publish the list और समथिंग लाइक that. तो होपफुली इस वीक में आईआईटी भुवनेश्वर की तरफ से भी अपडेट्स आ जाएंगी, राइट। तो चलिए अब ओपन करते हैं IIT Bhilai के वेब पेज को। सो यस, ये है IIT Bhilai की वेबसाइट या वेब पेज, ठीक है। स्क्रॉल कीजिएगा एंड यहाँ पे है न्यूज़ फ्रॉम IIT Bhilai, जिसमें आपको सबसे फर्स्ट वाली जो न्यूज़ है वो दिख रही होगी, which is list of candidate shortlisted. Wait, yes, so list of candidates uh, shortlisted for further selection process of PhD program 2020-2021। तो आप इसे ओपन कीजिएगा, कितने कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं, किन किन सब्जेक्ट्स में, वो सारी ही डिटेल्स आपको मिल जाएंगी, सारे ही डिपार्टमेंट की है, राइट। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है because आपको एक ही पीडीएफ में सारे डिपार्टमेंट्स की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो यस, ये था अपडेट इन दोनों आई आई टी से रिलेटेड, और बाकी हम होपफुली देखेंगे जल्दी ही, ठीक है। So yes, that is it for today. ये था आज का वीडियो, ये थी आज की update. Thank you so much for watching.